Hello friends, welcome back to my channel. Rakshabandhan का फेस्टिवल आ गया है तो इस बार मार्केट से मिठाई ना बना के हम घर में ही हाइजीन तरीके से मिठाई बनाएंगे। सो, आज मैं बहुत ही इजी और बहुत ही जल्दी बनने वाली kalakand की रेसिपी बनाने वाली हूँ, जो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से और बहुत ही जल्दी बन के रेडी होते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। kalakand बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें वन टेबल स्पून हम देसी घी डालेंगे। अभी इसमें मैंने हाफ़ कप मिल्क लिया है, वो डाल दूंगी मैं, कोई भी मिल्क ले सकते हैं आप। और यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप Sugar लिया है। Sugar कम ही यूज़ करेंगे क्योंकि milk powder ऐड करने वाले हैं हम, जो कि मीठा होता है। और kalakand थोड़ा सा कम मीठा ही अच्छा लगता है। दोनों को स्टायर करेंगे Sugar मेल्ट होने तक। और मैंने यहाँ पर Paneer लिया है 200 ग्राम, इसको हम ग्रेट कर लेते हैं। ग्रेटर लिया है, उससे हम ग्रेट कर लेंगे इसको। ये देखिए, और इसको थोड़ा स्क्वीज़ करके देख लीजिएगा, पानी नहीं होना चाहिए इसमें, तो इसमें पानी नहीं है मेरे वाले में। तो ये milk powder लिया है, जितना मैंने Sugar लिया था वन थर्ड कप, उतना ही मैंने milk powder लिया है। इसको चलाते हुए थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी से हम डाल देंगे, लम्स नहीं पड़ने चाहिए इसमें। और अच्छे से स्टायर कर देंगे, बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। अच्छे से मिक्स कर दिया है हमने सबको। और अभी हम इसमें Paneer ऐड कर देंगे जो हमने ग्रेट करके रखा था। ये बहुत ही जल्दी बन के रेडी होती है और टेस्टी भी मार्केट से भी ज़्यादा बनती है। और हम इसको स्टायर करेंगे जब तक कि ये थिक ना हो जाए। ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ा थिक, अभी पतली है बट अभी थोड़ा धीरे धीरे फाइव टू सेवन मिनट में ही ये थिक होना स्टार्ट हो जाएगी। मैंने यहाँ पर एक टिन लिया है, उसमें घी डाल के जब तक हम इसको रेडी कर लेते हैं। फ्लेम हमने उसका मीडियम रखा है, मीडियम फ्लेम में पक रहा है वो। ये देखिए थिक हो गई है कंसिस्टेंसी इसकी। और थोड़ा और पकाएंगे हम इसको दो तीन मिनट, जिससे ये हमारी कढ़ाई छोड़ने लगे तो हम समझ जाएंगे कि इसकी जमाने की कंडीशन में आ गया। ये देखिए बिल्कुल पैन छोड़ ही दिया है इसने। और अभी हम इसको सेट कर लेंगे जो हमने टिन रेडी किया है। ये देखिए अभी मैं इसमें सेट कर लूँगी। ये देखिए अच्छे से इसको स्पैचुला से हम अच्छे से इसको सेट कर देंगे। एक सा सेट कर दिया है मैंने। और यहाँ पर मैंने कुछ ये पिस्ता कट करके रखे हैं, वो डाल दूँगी मैं। पिस्ता से गार्निश कर दिया है अभी। और अभी हाफ एन आवर के लिए हम इसको ठंडा करेंगे, सेट हो जाएगी, जिससे हमारी ये kalakand आप फ्रिज में भी रख सकते हो। और फ्रिज में रखें तो पंद्रह मिनट सफिशिएंट है और बाहर रखें तो हाफ एन आवर। और अभी मैंने ये हो चुका है सेट हमारा, मैंने फ्रिज में रखा था। और मैंने नाइफ़ में घी लगा के इसको कट कर रही हूँ, जिससे अच्छे से पीसेस कट हो जाएं। देख रहे हैं आप कितनी सॉफ्ट है ये, अच्छे से इजीली कट रही है। और अभी मैं आपको एक प्लेट में निकाल रही हूँ। प्लेट में निकाल दिए हैं मैंने ये सारे और आपको दिखाती हूँ मैं, ये बहुत ही सॉफ्ट बन के रेडी होती है और हार्डली इसको फाइव टू टेन मिनट में ये बन के रेडी हो जाती है। इसका कुकिंग टाइम बहुत ही कम है। सो, इस रक्षाबंधन आप ये मिठाई ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको मेरी ये कलाकंद की रेसिपी पसंद आई हो तो please like and share my video and don't forget to subscribe my channel. Thank you, bye bye.